गाइस जितने भी छात्रों ने bteup के लिए Scrutiny रेवोल्यूशन का फॉर्म अप्लाई कर लिया है, सभी स्टूडेंट बेसब्री से वेट कर रहे हैं कि उनका रिजल्ट कब तक जारी किया जाएगा। एंड गाइस ऐसे कौन से स्टूडेंट है किनको बोनस नंबर दिया जा रहा है, तो आज की वीडियो में हम सब कंप्लीटली जानने वाले हैं। इसके साथ साथ गाइस आपका ओडीसीएम का एग्जाम पोस्टपोन होने वाला है, ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ, हमारे पास क्या अपडेट है जो मैं आपको इस वीडियो में कंप्लीटली लाइव प्रूफ बताने वाला हूँ। तो प्लीज़ गाइस आप वीडियो को स्किप करके मत देखना, सच में ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। ओके, अब भाई सबसे पहले हम बात करते हैं कि आपका ओडीसीएम का एग्जाम क्यों कम क्यों पोस्टपोन होने वाला है, ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ, उसका क्या रीज़न है। तो गाइस जैसा कि आप सबको पता होगा कि आपका जो एग्जाम है ओडीसीएम का वो ट्वेंटी सेवन्थ ऑफ दिसंबर से लेकर सेवन्थ ऑफ जनवरी तक स्टार्ट होने खत्म होने वाला था। तो यहाँ पे गाइस अब क्या होगा, यहाँ पे जो आपका इसका यहाँ पे देखिए नव प्रेषित, यहाँ पे नव प्रेषित छात्र छात्राओं हेतु नामांकन आवेदन पत्र की जो तिथि यहाँ पे थी ये था आपका फिफ्टींथ ऑफ अक्टूबर से लेकर टेंथ ऑफ नवंबर तक। तो फाइनली गाइस अब एक bteup ने ऑफिशियल अपडेट जारी किया है और यहाँ पे इस अपडेट में ये साफ साफ बोल रहे हैं कि नामांकन प्रक्रिया के हेतु लिंक की अंतिम तिथि सत्रह ग्यारह दो हज़ार तेईस से लेकर की सॉरी ग्यारह दो तेईस की मध्यरात्रि बारह बजे तक निर्धारित की गई है। उक्त तिथि में पश्चात किसी भी दशा में ऑनलाइन पंजीयन नहीं किया जा सकेगा। तो ऑनलाइन पंजीयन की प्रक्रिया परिषद द्वारा दिए गए पूर्व निर्देशों के अनुरूप रहेगी, इसमें किसी भी प्रकार की परिवर्तन नहीं होंगे। अब गाइस मतलब कि आपको यहाँ पे साफ साफ बताया जा रहा था कि आपका जो नामांकन का तिथि लास्ट डेट है वो टेंथ ऑफ नवंबर है, तो फाइनली ये फिनिश हो गया था। अब यहाँ पे गाइस आप साफ साफ देख पाएंगे कि विषम सेमेस्टर परीक्षा जो तेईस चौबीस हेतु निर्धारित समय सारणी, ये गाइस आप जो देख पा रहे हैं ये ऑफिशियल नोटिस थी जो bteup ने अपने मैनिफेस्टो में जारी करके बताया था। तो फाइनली इसको अब पोस्टपोन करके सेवनटीन ऑफ नवंबर कर दिया गया है। इस केस में गाइस आपको पता होगा कि जब आपका नामांकन का तिथि बढ़ा है तो यहाँ पे ट्वेंटी सेवन्थ ऑफ दिसंबर से एग्जाम कैसे पॉसिबल हो सकता है, ये भी गाइस दस दिन का ये डिले तो होगा ही। अब दस दिन का इस डिले यहाँ पे हंड्रेड परसेंटेज ही होने वाला है। अगर हम बात करें तो आपका जो एग्जाम है सेवन्थ ऑफ जनवरी से स्टार्ट हो सकता है। अब यहाँ पे आपको भी समझ में आ गया होगा कि ऐसा bteup अगर नामांकन की तिथि बढ़ा रहा है तो यहाँ पे भी डिफरेंट डिफरेंट आएंगे और डेफिनेटली डिफरेंट यहाँ पे आएंगे। तो गाइस आप, आप क्या करना, आप टेंशन मत लेना, आप तैयारी फुल करो। जो भी आपका अभी ऑफिशियल तो यही है अभी आपका, लेकिन आपको क्या करना है कि आप तैयारी अपना थोड़ा सही से करना ताकि आपको अच्छे नंबर्स आ सके। अब गाइस हम सेकंड टॉपिक पे बात करते हैं कि आखिर में जितने भी छात्र हैं जिन्होंने Scrutiny रेवोल्यूशन का फॉर्म अप्लाई किया है उनके लगातार कमेंट्स आ रहे हैं।
कि सर स्क्रूटनी का रिजल्ट कब तक जारी किया जाएगा। तो गाइस जैसा कि आप सबको पता है कि आज आपका है ट्वेल्थ ऑफ आपका ट्वेल्थ ऑफ नवंबर है और आज आपका है दीपावली, और दीपावली की डेट में गाइस रिजल्ट आना इम्पॉसिबल है। लेकिन अगर हम बात करें आपके रिजल्ट को लेकर ना गाइस, तो आपका जो रिजल्ट है फिफ्टींथ ऑफ नवंबर के बीच में गाइस मुझे जहां तक लग रहा है आपका हंड्रेड परसेंटेज आ जाएगा। गाइस आपको पता होना चाहिए कि आपका जो रिजल्ट है वो ट्वेल्थ ऑफ सितंबर को जारी किया गया था इवेन सेम का। अगर रिजल्ट जारी होने के बाद गाइस प्रीवियस ईयर में जो आपका रिजल्ट आया था वो ट्वेंटी ऑफ सितंबर को आया था, तो इस बार आठ दिन पहले रिजल्ट भी आपका आया है। तो मैक्सिमम चांस है गाइस कि आपका आठ दिन पहले इसका स्क्रूटनी रेवोल्यूशन का भी रिजल्ट आ जाए। तो यहाँ पे मोस्टली चांस चांस था कि ट्वेल्थ ऑफ सितंबर को आ जाएगा, बट यहाँ पे फेस्टिवल की वजह से इसको डिले किया जा रहा है। अब मैक्सिमम जो गाइस आपका चांस लग रहा है फिफ्टींथ ऑफ फिफ्टींथ ऑफ नवंबर तक आपका रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। अब गाइस हम एक टॉपिक पे बात करते हैं कि आखिर में ऐसे कौन से स्टूडेंट को बोनस नंबर दिया जा रहा है। हमारे पास लगातार कमेंट्स आ रहे हैं सर हमें बोनस नंबर मिल पाएगा कि नहीं मिल पाएगा। तो मैं आपको सबसे पहले गाइस बता दूं ना कि बोनस मिलने बोनस नंबर मिलने की पॉसिबिलिटी इस समय हंड्रेड परसेंटेज है। जितने भी छात्रों को वन से लेके फाइव नंबर तक बैक था इनका तो हंड्रेड परसेंटेज बैक क्लियर हो जाएगा, मैं दावे के साथ कह सकता हूं, क्योंकि जैसा हमारे पास रूमर्स आ रहा है कि बच्चे के नंबर बढ़ रहे हैं और डेफिनेटली गाइस नंबर आपके बढ़ भी रहे हैं, तो आप टेंशन मत लेना। अगर आपके इतने नंबर से बैक थे तो आपके नंबर बढ़ जाएंगे, इंक्रीज हो जाएंगे। अगर आपका टेन नंबर से था तो गाइस यहाँ पे दो तीन चार नंबर से आपको बैक का सामना करना पड़ सकता है, तो यहाँ पे डेफिनेटली ऐसा होगा। अब गाइस हमारे पास जो भी इन्फॉर्मेशन था मैंने आपको इन्फॉर्म कर दिया है। अगर इसके रिगार्डिंग आप सबसे लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन पाना चाहते हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना गाइस, मैं आपकी पूरी हेल्प कर रहा हूँ, मैं आपकी आगे भी हेल्प करूँगा। अगर आपका बैक क्लियर नहीं होता है तो आपको क्या करना होगा, मैं इसके रिगार्डिंग भी हेल्प करूँगा, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना। और गाइस यहाँ पे आप आकर अपने रिजल्ट को चेकआउट कर लेंगे, पारादीप म्यूनसिपालिटी विजिट कर लेना। पारादीप म्यूनसिपालिटी पे गाइस आपका रिजल्ट अपलोड किया जाएगा, ये गवर्नमेंट की ऑफिशियल वेबसाइट है। यहाँ पे क्लिक करना, यहाँ पे क्लिक करके आप होम पेज पे आएंगे, सॉरी यहाँ पे आपको होम पेज पे आना होगा। होम पेज पे आने के बाद गाइस यहाँ पे आप क्लिक करके होम पेज पे आएंगे ना, आपको bteup यहाँ पे सर्च करना है। bteup सर्च करने के बाद यहाँ पे इजीली अपने रिजल्ट को आप चेकआउट कर पाएंगे। तो फटाफट से आप विजिट करो बोर्ड्स पारादीप म्यूनसिपालिटी आप यहाँ आ जाना और यहाँ पे लिंक्स अवेलेबल है, यहाँ पे आप इजीली अपने रिजल्ट को चेकआउट कर सकते हैं। तो फटाफट से आगे आप चेकआउट कर लेना। बाय बाय, टेक केयर, फिर से मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय बाय, टेक केयर, फिर से मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye.